तक।
शुक्रिया वीरू। तो कल के मुकाबले आज मोड माहौल थोड़ा सा शांत है, कम एक्सपेक्टेशंस है और एक शांत ओपनिंग के संकेत बनते हुए दिखाई दिए हैं, जो भी प्री ओपनिंग से संकेत मिले हैं। ध्यान रखिएगा, एशिया मार्केट्स में थोड़ी सी नरमी देखने को मिली थी, उसका भी कुछ प्रेशर बन सकता है। तो फ्लैट ओपनिंग और हल्का सा डाउन टेक आता हुआ चौबीस आठ सौ चौंतीस, चौबीस आठ सौ छब्बीस, बाईस इक्कीस, अठारह आठ सौ के लेवल को दोबारा टेस्ट करने की स्थिति यहाँ पर बनती दिखाई दे रही है। तो चौबीस आठ सौ होल्ड कर पाएगा या नहीं, वो फिलहाल एक बड़ा सवाल रहेगा एटलीस्ट ओपनिंग के लिए। अब तक हमने कुछ रेजिलियंस दिखाई है, लेकिन 30-31 पॉइंट के नुकसान पर यहां पर ट्रेड साफ बनता हुआ दिखाई दे रहा है। 25 पॉइंट नीचे इस समय इंडेक्स। निफ्टी बैंक करीब 100 पॉइंट नीचे इक्यावन दो सौ अस्सी के लेवल्स टेस्ट करता हुआ, तो यहां पर कुछ कुछ वीकनेस परसिस्ट हो रही है। साथ ही अगर आप निफ्टी आईटी देखिए, कल आपको याद होगा ओपनिंग में एक बहुत बड़ा मूव देखने को मिला था, आज वो नदारत है, 35 अंकों के नुकसान पर इंडेक्स खुला है। मिड कैप स्टॉक्स में 80 पॉइंट की बढ़त बनी हुई है, स्मॉल कैप में करीब 60 पॉइंट का इजाफा और आपका सेंसेक्स भी निफ्टी निफ्टी बैंक की तरह थोड़ा सा सिमटता हुआ। गिरने वाले शेयरों की संख्या अभी भी कम है कंपेयर टू द गेनर्स, क्योंकि मिड कैप्स थोड़े से फॉर्म में है और अब 100 पॉइंट की तेजी मिड कैप इंडेक्स दिखा रहा है। इस बीच PNB Housing का स्टॉक आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं, क्योंकि वहां पर वो Block Deal हो चुकी है। लार्ज ट्रेड ढाई सौ, दो हजार पांच सौ सत्तानवे करोड़ का, ये करीब इनफैक्ट ब्लॉक विंडो में होता हुआ दिखाई दिया या उसके बाद होता दिखाई दिया। 3.33 करोड़ शेयरों का सौदा हो चुका है, 782 के भाव स्टॉक दिखा रहा है, डेढ़ परसेंट नीचे। तो आज ये जो Block Deal होनी थी जहां पर कार्लाइल अपना हिस्सा नियरली फाइव टू सिक्स परसेंट बेच रहा था, वो सौदा हो चुका है स्क्रीन पर। आ, ये है आपके लिए अपडेट। चलिए अब आपके लिए लेकर आते हैं सेक्टोरली सिचुएशन कैसी मैप आउट होती हुई दिखाई दे रही है और क्या मूड बना है। तो फाइनेंशियल स्टॉक्स कुछ वीक है, आज निफ्टी की फाइनेंशियल एक्सपायरी भी है तो उस लिहाज से प्रेशर, मेटल्स थोड़े से बैकफुट पर ट्रेड करते हुए सपोर्ट कहां मिल रहा है। एफएमसीजी काउंटर्स की तरफ से एफएमसीजी पॉकेट करीब ढाई साढ़े तीन सौ पॉइंट ऊपर, ढाई सौ पॉइंट से ज्यादा का इजाफा वहां पर कैपिटल गुड्स में देखने को मिला है। ऑयल एंड गैस फ्लैट है, निफ्टी रियल्टी में कुछ नहीं हो रहा है, फार्मा भी शांत है, आईटी एकदम सपाट है। डे लो से कुछ रिकवरी दिखाने की कोशिश में या फिर जो नेगेटिव शुरुआत हुई थी उससे रिकवर करने की कोशिश में सीपीएसई इंडेक्स करीब करीब एक परसेंट ऊपर आता हुआ दिखाई दे रहा है। एफएमसीजी और कैपिटल गुड्स इन दो पॉकेट से सपोर्ट मिला है और थोड़ा सा कुछ सरकारी कंपनियों से। अब लेकर आते हैं आपके लिए हीट मैप, देखते हैं कहां पर कितना एक्शन बनता दिखाई दिया है, फिर ऑफकोर्स हम बांटेंगे आज की ओपनिंग रिस्पेक्टिवली रिजल्ट्स के लिहाज से। तो एनटीपीसी वो जेफरीज की रिपोर्ट 485 का टारगेट 400 पर आ चुका है स्टॉक, तेजी है। पावर ग्रिड में एक फॉलो थ्रू आया, कल ठंडा था नंबर्स के दम पर, लेकिन आज कुछ पुल बैक आ रहा है। जैसे मैं मेंशन कर रही थी एफएमसीजी होल्ड कर रहा है, तो एचयूएल आपके सामने एक परसेंट ऊपर, एशियन पेंट नियरली एक परसेंट के गेंस, ब्रिटानिया में तेजी। आज टाटा कंज्यूमर के नंबर्स आएंगे, 1200 के आसपास ट्रेड करता हुआ। नेस्ले भी कुछ पॉजिटिव साइड पर है। डॉक्टर रेड्डी सिप्ला में कुछ हल्की तेजी देखने को मिली है। हीरो आधे परसेंट के गेंस की तरफ बढ़ रहा है। मारुति और एमएनएम पर आज देखना होगा कि किस तरह की पोजिशनिंग आएगी, क्योंकि कल नतीजे आने वाले हैं, तो दोनों स्टॉक्स इंपॉर्टेंट है। टाइटन हल्के से पॉजिटिव साइड पर, तो आज आपको फिर दिखाई देगा एक्स ऑफ टेक्नोलॉजी, बाकी जो डिफेंसिव हैं जिसमें क्लियरली आपके एफएमसीजी और ये फार्मा कंपनियां वो थोड़ी सी कोशिश कर रहे हैं स्ट्रेंथ दिखाने की। फ्लैट ओपनिंग सनफार्मा डीवीज के लिए, लेकिन पॉजिटिव साइड पर हैं। आईटी में सिर्फ इन्फी और टेक महिंद्रा है जो हल्की सी बढ़त दिखा रहे हैं। ड्रैग कर, कर रहा है मेटल्स। हिंडाल्को देखिए 659 पर, एचडीएफसी लाइफ, एसबीआई लाइफ में दबाव, अल्ट्राटेक में दबाव, एलटीआई माइंडट्री कमजोर पड़ता हुआ, Bajaj finance, JSW steel, metals में क्लियरली वीकनेस देखने को मिल रही है। Axis, Kotak, IndusInd bank, ICICI bank और एचडीएफसी तीनों में हम देख रहे हैं तीन चारों स्टॉक्स में कुछ हल्का सा मुनाफा वसूली का दबाव है। एसबीआई एब्सोल्युटली फ्लैट है। रिलायंस की तरफ से भी हल्का सा प्रेशर बनता हुआ। तो ये है फिलहाल आपके लिए हीट मैप की स्थिति। अब लेकर आते हैं कि रिजल्ट रिएक्शन क्या हो रहा है, क्योंकि एकदम शांत है इंडेक्स, ज्यादा कुछ हो ही नहीं रहा है। एचपीसीएल पर एक नॉक लगा है डेढ़ परसेंट का, एसीसी नंबर्स इन लाइन है, आ, लेकिन स्टॉक हल्के से नेगेटिव साइड पर। कोलगेट की कमेंट्री, रूरल मार्केट में pickup, volume growth high single digit में और ओवरऑल नतीजे अच्छे तो चार परसेंट ऊपर। डेटा पैटर्न्स नंबर्स अच्छे लेकिन ऑर्डर बुक में ज्यादा फ्लो नहीं देखने को मिला है, करेक्ट कर रहा है काउंटर। जिंदल सौ पांच परसेंट ऊपर नंबर्स पर, स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस था, डिसेंट परफॉर्मेंस केईआई का था, फाइजर का परफॉर्मेंस अच्छा था। ये सारे स्टॉक्स हैं जहां पर तेजी की पोजीशंस देखने को मिली हैं। क्वेस्कॉप मिक्स्ड बैग आप कह सकते हैं। रेस्टोरेंट ब्रांड एशिया लॉस थोड़ा सा कम हुआ है, फ्लैट नंबर्स रहे हैं, ऑपरेशनली कुछ पिकअप देखने को मिल रहा है। महाराष्ट्र सीमलेस और आइडिया फोर्ज नंबर्स से निराश होकर स्टॉक यहां पर टूटते हुए, और आइडिया फोर्ज ज्यादा बड़ा डिसअपॉइंटमेंट है क्योंकि हाल ही में स्टॉक चलने लगा था और आज नतीजों को देखकर आठ परसेंट की गिरावट देखी जा रही है। तो यह है फिलहाल ओपनिंग, एकदम शांत खामोश बैठा है निफ्टी फिफ्टी twenty four eight thirty six के लेवल्स पर, आठ सौ के लेवल पर आप कह सकते हैं थोड़ा सा डिफेंस आया है, उसको डिफेंस जरूर किया है। और निफ्टी बैंक भी आंख मिचोली खेलता हुआ कभी ऊपर कभी नीचे। वीरूप, मन बनाने में शायद समय लग रहा है ट्रेडर्स को।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने। निफ्टी बैंक ऊपर गया, इक्कीस पाँच सौ की ट्रेजेक्ट्री से एक फेलियर आया, करीब करीब सवा सौ पॉइंट रिट्रेस हुआ। निफ्टी पीएसयू बैंक एक मोमेंटम जनरेट कर रहा था, लेकिन देखते देखते वो भी फिजल आउट हो गया। इंडेक्स थोड़ा टाइम लेगा। अब इसमें से अगर आप देखें तीन चीज़ें हैं, आप एक बार स्क्रीन पर निफ्टी रखिएगा, निफ्टी बैंक रखिएगा और एक निफ्टी पीएसयू बैंक इंडेक्स रखिएगा। अब या तो निफ्टी बैंक इक्यावन पाँच सौ की ट्रेजेक्ट्री के ऊपर चले, हमारा लेवल था सुबह का करीब करीब इक्यावन एक सौ नब्बे, टू फिफ्टी का लो लगा के आया, वहाँ से एक रिकवरी आई। तो एक स्ट्रॉन्ग केस आज के बाजार के लिए तब होगा या तो bank nifty लीडिंग इंडिकेटर बने, ये सोलह अंक ऊपर है, या तो ये इक्कीस इक्यावन पाँच सौ के जोन को काटे, या फिर निफ्टी वही थ्रेशोल्ड पॉइंट था नौ सौ सोलह, अभी तो वहाँ पे है ही नहीं, या रिट्रेस हो थोड़ा सा। और आई थिंक इंडेक्स अभी भी पजल कर रहा है। इंडेक्स को छोड़ते हैं अभी क्योंकि कोई एक क्लियर कट मैंडेट नहीं मिला। निफ्टी आईटी आज पचास अंक नीचे है, चीज़ें काफ़ी बिखरी हुई हैं इंडेक्स के लिए एज ऑफ नाउ। और इम्प्रेस क्या कर रहा है, आई थिंक कोई एक दो स्टॉक्स लेके आइए जो कि अच्छा कर रहे हैं, थोड़ा दिमाग लगाते हैं। लेट्स ब्रिंग एशियन पेंट्स, मैंने आपको हॉट स्टॉक्स में जिक्र किया था जनाब, इस स्टॉक पे नजर रखिएगा। बात यही थी, एज पे है हमारे पास एक आई थिंक मोमेंटम है और मोमेंटम को आई थिंक ट्रिगर करने के लिए कारण भी है। तीन हज़ार तीन well above two hundred day exponential moving average opening हुई थी इसकी अप्रॉक्सीमेटली समझ लीजिएगा उनतीस पचहत्तर पे, तो स्क्रीन पे कितना अच्छा पैंतीस चालीस रुपए का ट्रेड मिला आपको, शॉर्ट कवरिंग ये देखिए। उसके बाद कहाँ मूव है, उसमें आप लेके आइए एशियन पेंट्स के बाद एक बार पिडिलाइट, ये करीब करीब बत्तीस सौ तीन पे आके ट्रेड करता हुआ क्लियर कट ब्रेकआउट और ऑलमोस्ट एक फ्लैग का ब्रेकआउट भी स्क्रीन पे जो है वो कहीं ना कहीं परसिस्ट कर रहा है। उसके बाद पिडिलाइट के बाद आप लेके आइएगा वाइट गुड सेगमेंट में वोल्टास, एक परसेंट ऊपर है लेकिन प्लेसमेंट अच्छी है। ये तीन स्टॉक्स में जो मैं कह रहा हूँ ना, एशियन पेंट्स, पिडिलाइट और इनफैक्ट अब लेके आइए वोल्टास एट 1541, ये ऑलमोस्ट अपना एटीन्थ जून का जो स्विंग हाई है उसको बाइसेट करने की तैयारी करता हुआ। सो आपको एक नज़र रखनी है वोल्टास पे भी। और जो चीज़ दो तीन स्ट्राइक कर रही हैं उसको स्क्रीन पर देता हूँ। आ, एक लेके आइए आप बीपीसीएल सवा परसेंट ऊपर three forty three ninety, that means अब ये चार जून का स्विंग हाई काटता हुआ, दैट मीन्स अब BPCL technically all time high trajectory में जा रहा है। तीन सौ चौवालीस पैंसठ फ्यूचर्स में स्पॉट आपकी स्क्रीन पे है। और एक और स्टॉक रख देता हूँ, that's I think Berger Paints. तो हर्षदा आज क्रूड का रिट्रेसमेंट, क्रूड की 79 की ट्रेजेक्ट्री क्लियर कट एक स्विंग प्रोवाइड करते हुए तमाम I think crude as derivative use करने वाली कंपनियों को डे हाई पे सारे स्टॉक्स।
जी हाँ, तो।